नरक में सबसे पहले तामिस्त्र, अंध तामिस्त्र दुसरा, रोरव, महा रोरव, कुम्भी पाक, काल सुत्रम, असी पत्रवन, शुकर मुक, अंधकुक, कुरुमी भोजन, संदश, तप्त सुर्मी, वज्र कंटक, शालमली, वैतर्नी, प्रान रोध, विशसनम, लाला भक्ष सारमयादन, अवीची, ये सब नरक के अंदर डिपार्टमेंट है, जहां पर आपको जाना है, नहीं आप तो नहीं जाएंगे न, आप तो वेकुन जाएंगे न, लेकिन जिसको जाना है, वो ध्यान से सुन लेगी है, हम लोग अमरीका जाते हैं, तो दो महीने पहरे से नही तेयारी करते हैं, पूरा मैप लेकर गूगल में देख लेते हैं, यहां पर यह है, यहां यह है, तो नरक में भी जाना है, तो देख लीजिए, गूगल में करा रहा हूँ आपको, कौन चीज़ कहा है, कैसी है, तो रोरव, महारोरो, कुम्भी पाक, काल, सुत्र, असी पत्रवन, शूकर मुख, अंधकू, क्रिमी भोजन, संदश, तप्त सुर्मी, वरजकंटक, शालमली, प्राणरोध, वैतरणी, विशसन, सारमयादन, अवीची, अयःपान, शारकर्दम, रक्षोगन, भोजन, शुल प्रोध, दंदशुक, अटव, परियावर्तन, शुची मुख, इस प्रकार से शुगदेव गोश्वामी कहते हैं, कि ये सब नरक के नाम है, अभी भी शुगदेव का मूड नहीं हो रहा था, धर्मराज जी, शुगदेव का मूड, शुगदेव जी ने कहा, कि ये सब नरक के नाम है परिक्षित, अब मैं आगे कता सुनाता हूँ, परिक्षित ने कहा, रुको, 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 केवल नाम मत दो महराज, कीस नरक में क्या दंड दिया जाता है, और कीस नरक में कैसे अपराधी को, क्या पाप करे और कौन सा नरक मिलता है, हमको विस्तार से बुदिमान व्यक्ति वो है जहां जाना है वहां की वस्तू को पहले से समझे ले जब परिक्षित महराज ने कहा कि आप एक ही श्लोक में सारे नरकों के नाम गिना दोगे नहीं चलेगा महराज आप एक-एक नरक के बारे में हमको विस्तार से बताईए अब नरक का वरणन शुक्देव गुसामी शुरू करता है लेकिन इसके पहले में आप सब को कह दूँ कि दुनिया में लोगों की नरक के बारे में कई सारी धारण आये है कुछ लोग का ऐसा मानना है कि नरक और स्वर्ग कुछ नहीं जो भी है यहीं पर है ऐसा नहीं है नरक और स्वर्ग यहीं है ऐसा नहीं है नरक एक अलग स्थान है जैसे मैंने आपको बताया कुछ लोग ऐसा कहते हैं कि जो भी दंड मिलता है दुख मिलता है हमको यहीं पर मिलता है नरक स्वर्ग कुछ नहीं हाँ यहाँ पर हमें दंड मिलता है एक सेंपल है रियल वास्तवीक दंड तो नरक मिल जैसे फॉर एक्जाम्पल आपका थाइलेंड में मुझे पता नहीं लेकिन भारत में जब कोई पुलिस चोर को चोरी करते हुए पकड लेते तो दंडे से बहुत पीटते हैं उसी जगह पर ही वो पुलिस दो-पांच दंडे मारती हैं और पकड लेते हैं और लेकर जाते हैं तो उस चोर को दंडे से मारना ये उसकी वास्तवीक सजा नहीं है ये तो एक सेंपल है वास्तवीक सजा तो उस चोर को कोट में ले जाएंगे और जज जजमेंट देंगे उसे ये जेल में दालना है वो उसकी वास्तवीक और वो धन्ड हमें नरक में भुगत ना होगा कुछ लोग तो ऐसा मानते हैं उससे भी गए गुज़रे कि नरक है ही नहीं यह सब लोगों को डराने के लिए कहा जाता है बै तुम को डराने से हम को क्या मिलने वाला है मुझे यह बताईए दुसरों को डराने से क्या मिलेगा तो कुछ लोग कहते हैं कि बस रुशिमोनियों ने जिवों को डराने के लिए नरक की बाते की नरक वरक कुछ नहीं है यदि नरक होता तो हमको दिखता हमको दिखाई नहीं दे रहा है मतलब नरक नहीं है ऐसे मुर्खों को कहना चाहिए क्या आपको हवा दिखाई दे रही है हमें हवा नहीं दिखाई देती है तो क्या इसका मतलब यह है कि हवा नहीं है अरे कुछ चीज ऐसी होती है जो हमारी ग्यान से परे होती है हमारी द्रश्टी से परे होती है कई बार कुछ लोग कहते हैं अरे छोड़ो नरक वरक को किस ने देखा है नरक किस ने देखा है तूने नहीं देखा शुगदेव ने देखा विदव्यास जी ने देखा कृष्ण ने देखा बगवत गीता में बताया जिस ने देखा है उनको पूछो बुद्धिमानी वही है ना कि जो देखा है उनका अनुबहू हम कई बार कुछ लोग कहते हैं नरक होता तो दिखाए देता हम जाते हैं पहले क्या होते हैं आज कल तो ये मुबाइल फोन आ गया है पहले वायर वाले फोन हुआ करते थे और फिर उसमें वैसे गोल गोल घुमा था के भारत नेपाल वर्मा हम जब फोन करते थे तो उसका बील चड़ता था तो गर्वाले कहते हैं जल्दी फोन रखो बील आएगा तो नहीं दिखाए दे रहा है वो बील उस समई नहीं दिखाए दे दे गा लेकिन जैसे ही एक महीना समाप्त होगा आपने जितने घंटे जितनी मिनिट जितनी सेकंड जितनी पल्स बात की है उसका सारा लिफाफा घर पर आएगा और उसे भर नहीं होगा फोन का बिल महिने के बाद आता है और जीवन में किये हुए पाप का बिल मरने के बाद आता है बिल जरूर आता है जैसे फोन में बात करो दिखाई नहीं देगा वैसे आप अभी पाप करो अभी बिल नहीं आएगा अभी तो credit card use कर लो आप अभी तो पाप कर लो क्रिश्न ने इतनी स्वतंतरता दे रखी है लेकिन इसका बिल जो है मरने के बाद चुकाना पड़ेगा और यदि पाप किया है तो बिल नरक में जाकर चुकाना पड़ेगा यमराज के दरवार में जाकर और भक्तों जो जीवन बर पाप करते हैं वो मरने के वाद सीधे नरक में जाते हैं जो भक्ती करते हैं और जिसकी भक्ती परिपुर्ण हो गई वो तो सीधे वईकुंड गोलो पुरिंदा बन जिसकी भक्ती अधूरी रह गई है वो सीधे मनुष्य बनते हैं शुचिनाम श्रिमताम गेह योगो भष्ट अभी जायते किसी धनी परिवार में किसी पवित्र किसी भक्त के घर पर उनका जन्मा होता है ताकि जो भक्ती अदूरी है उसको वो कम्प्लिट कर सके जिसे आजकल के बच्चे नहीं बच्पन से ही हरिनाम जब करते हैं गीता के श्लोग बोलते हैं ये पुर्व जन्मा की सुकृती भक्ती लेकर आये हैं ये आजकल का नहीं है नहीं तो हम पचास साल के बुड़े हो गए हमको पांश लोग भी नहीं आते हैं और छोड़े- तो जो पूर्ण भजन कर चुका वैकुंट जिसकी भक्ति अधुरी रह गई भक्त के घर पर तुरंत मनुष्य लेकिन जो अपने जीवन में पाप करता है उस पापी की बड़ी दुरगती होती है बड़ी दुरगती है एक तो जिसने पाप किया है उसकी मौद भी अच्छी नहीं होती वो बड़ा दुखी होकर मरता है पुण्य करने वाला तो तुरंत एटेक आ गया तुरंत चला गया न खुद परिशान न दुसरों को परिशान लेकिन पापी आदमी सड़ सड़ के मरता है बहुत परिशान होता है और फिर एक दिन उसकी मृत्य हो जाती है मृत्य हो जाती है तो उनके बेटे लिखते हैं स्वर्गवास सीधा नरक में गया है कुछ लोग तो मुझे बड़ी हसी आती है कुछ लोग केते हैं मेरे पिता जी जब मरे थे तो वो कृष्ण के फोटो के सामने देखते थे लेकिन हम अपने आपको मनाने का प्रियास करते हैं मेरे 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 पिताजी जब मरे तो वो भगवान का नाम अब मरने से दो मैने पहले वानी बंध हो जाती है वा गदगदा कफ़ित से भर जाता है न बुद्धी काम करती है न वाणी न कान न कुछ काम नहीं करता है केवल काम करता है तो मन एक बात याद रखिएगा कि मरते समय केवल एक ही तत्व काम करता है और वो है हमारा मन, हमारा माइंड और इसलिए गीता में कृष्ण ने बार बार कहा मन मना भव मदभगतो अर्जुन कुछ नहीं चाहिए मुझे अपना मन दे दो क्योंकि जीवन भर हमारा मन कृष्ण में लगा है तो मरते समय के वल एकी तत्व काम करने वाला होगा वो मन कृष्ण में लगेगा और मन यदि मरते समय कृष्ण में लगा तो यम्यम भापिस्मरण भावं भद्वान कृष्ण को हम्पराप्त कर सकते हैं जीवन भर जब कोई पाप करता है तो मरने के बाद पहले तो उसे लेने के लिए यमराज के तीन तीन दूत आते हैं भयंकर काले पहाड के समान होते हैं उसे देख कर मरने वाला डर जाता है और डर के मारे पसीना छुड़ जाता है आखे पड़ जाती है और शरीर में जो भी मल मोतर होता है निकल जाता है तो कि भयंकर दूतों को वह देख चुका है और यम्राज के दूत जिसको लेने के लिए आते हैं वही उसे देख सकता है और कोई नहीं देख सकता इसे हमारे देश में मानियत आए कि कुत्ते और गाई देख सकते हैं इसलिए राग को कुत्ते कहीं कहीं भोगते हैं कि देख लिते हैं इसी मान्यत है कहीं लिखा नहीं है लेकिन जिन को लेने आये हैं वही यम्राज के दूत को देखते हैं और यम्राज के तिन तिन दूत आते हैं रसी से रदई से आत्मा को खीच कर निकाल कर लेकर उस परिश्थिती में भी वो पापी मरना नहीं चाहता है इतना परेशान हुआ है लेकिन फिर भी खुद मरना नहीं चाहता है मरते समय उनको बड़ा कश्ट होता है लेकिन जबरदस्ती यमराज के दूद उसे खींच कर घसिट कर लेकर जाते हैं और यहां से 99,000 योजन दूर नीचे जो भी उता है आपको 99,000 योजन दूर नीचे पित्र लोग में लेकर जाते हैं पित्र लोग जहां वेटिंग होता है और फिर उसे यमराज के कोट में खड़ा किया जाता है यमराज जी बैटे हैं अपने आसन पर और यमराज जी का एक मंत्री जिसका नाम है चित्र गुप्त और उस पापी को वहाँ पर खड़ा किया जाता है और यमराज जी चित्र गुप्त को कहते हैं चित्र गुप्त बताओ इस व्यक्ति ने जीवन में क्या क्या पाप किये है और चित्र गुप्त अपना अब तो वहाँ भी लेप्टोप आ चुके हैं कॉम्पूटर आ चुके ह चेत्रगुष तो ना कॉम्पिटर खोलता है चेत्रगुष परेशान हो जाता है महराज आप इसे तो बड़ी से बड़ी सजा दो क्योंकि ये पतायाका आजमी है ये फतियाका है और इसने इतना पाप किया इतना पाप किया हमारी तीन हार्डिक्स भर गई है ये हमारी तीन-तीन हार्डिक्स भिगाड़ चुका है महराज पहले तो ये हार्डिक्स के लिए इसको दंड दो इसका कितना लेखा जो काम को रखना पड़ेगा सो इस प्रकार से यमराज जी देखते हैं कि किस जीव ने क्या सजा की है और उस पाप के अनुसार यमराज जी उनको दंड देते हैं सबसे पहले वीडियो पाने के लिए लाल गोविन दास यूट्यूब चैनल को सस्क्राइब करे और बेल आइकोन को प्रेस करना ना भूले